Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये पैटर्न हमारा टू कलर में है। इस पैटर्न को आप baby sweater, baby jacket, frock, cardigan, cap, blanket, socks, इसके अलावा आप इस पैटर्न को ladies sweater, cardigan, koti, blouse, girls sweater आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद स्टार्टिंग में हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है। बेस रो कंप्लीट होने पर रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा डालेंगे। दस नंबर की सिलाई में हम इस पैटर्न को बना लेंगे। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से फर्स्ट बेस रो, पहला फंदा उतारेंगे और फर्स्ट बेस रो को हम सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट कर लेंगे। ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे और देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो को हमने बैक साइड से सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए, ये पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेकंड रो, अब सेकंड रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। देखिए यहाँ पे हमने सेकंड कलर को ऐड कर लेना है। पहला फंदा हम बुन के उतारेंगे सेकंड कलर से। देखिए इस तरीके से आप कोई भी कलर ऐड कर सकते हैं।
यहाँ पे देखिए हमने सेकंड कलर ऐड कर दिया और पहला फंदा हमने बुन के उतार दिया। सेकंड कलर यहाँ पे हमारा ऑरेंज है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पहला फंदा सीधा बुनेंगे। इस तरीके से देखिए ये पहला फंदा हमने सीधा बुन लेना है और नेक्स्ट फंदे में हम पैटर्न डालेंगे। तो देखिए सिलाई वाला फंदा छोड़ के ऐसे नीचे आएँगे चेन में और देखिए जो ये सेकंड होल दिखाई दे रहा है, फ़र्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब इन्हीं दो फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट होगा। एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदे में हम पैटर्न डालेंगे, फ़र्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा। नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुना, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न डालेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट फंदा फिर सीधा बुनेंगे, हमारा पैटर्न टू के मल्टीपल में आएगा। तो देखिए एक फंदा सीधा, एक फंदे में पैटर्न डालेंगे, फ़र्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, इस फंदे को बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदा सीधा, फ़र्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा, एक फंदे में पैटर्न आएगा। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा। फिर एक फंदा हमने सीधा बुन लेना है, एक फंदे में हमने पैटर्न डालना है। ये देखिए लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे और देखिए बैक साइड से हमने थर्ड रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। आप यहाँ पे कोई और कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे फर्स्ट कलर ही ऐड करेंगे। पहला फंदा ऐसे बुन के उतार लेंगे।
अब देखिए नेक्स्ट हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसमें हम पैटर्न डालेंगे। तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और देखिए इस फंदे को सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट ये फंदा सीधा आ जाएगा। अब इन्हीं दो फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट होगा। नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट सीधा आ जाएगा फंदा। अब देखिए नेक्स्ट हमने पैटर्न डालना है, एक फंदे में हम पैटर्न डालेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदे में हम पैटर्न डालेंगे तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, ये देखिए। फिर नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। नेक्स्ट हमारा पैटर्न आ जाएगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर पैटर्न आएगा, फिर एक फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा आ जाएगा। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए जो बैक साइड से हमारी फिफ्थ रो आएगी इसमें हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो में हमारा फर्स्ट ही कलर आएगा और फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.